तो hello friends, welcome back to your channel. तो आज के इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली डिस्कस करने जा रहे हैं कि AIIMS BSc nursing 2022 में आपकी क्या प्रिपरेशन स्ट्रेटजी रहना चाहिए और कैसे आप ये एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर सकते हैं सारे सब्जेक्ट्स को कवर करके। तो इस वीडियो में हम आपको इंपॉर्टेंट टिप्स देंगे जिसको अगर आप अच्छे से फॉलो करते हैं तो हम ज़रूर आशा करते हैं कि आप AIIMS BSc nursing 2022 का एग्जामिनेशन क्रैक कर लेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम ज़रूर कहेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, उससे भी आप ऐड ऑन हो सकते हैं। ऐसी ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहेंगे तो हमारे चैनल पे बने रहिए। आइए चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। तो अगर हम AIIMS BSc nursing 2022 की बात करें तो किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए पहले आपको पता होना चाहिए कि एक्चुअली इसका पेपर का पैटर्न क्या है। ठीक है, तो बिल्कुल आपको क्लियर है कि इसका एग्जामिनेशन पैटर्न जो 2022 में पिछले साल की तरह जो आया है, इसमें 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, मतलब एक क्वेश्चन के चार आंसर होंगे और उसमें से आपको एक को सही करना पड़ेगा। ये 100 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपको दो घंटे में करने हैं, तो आपके पास टाइम 120 मिनट होगा और क्वेश्चन रहेंगे 100। ठीक है, तो इन 100 को अगर हम डिवाइड करें तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ये आपके 30 30 30 क्वेश्चंस हैं और जनरल नॉलेज 10 क्वेश्चंस हैं। ठीक है, अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आएगी आपकी 11th और 12th दोनों की आती है। कई लोगों का कंफ्यूजन रहता है कि सिर्फ 12th class की आती है, ऐसा नहीं है, 11th और 12th दोनों की आती है। मेजर किसकी आती है, मेजर किसकी नहीं आती, ये अलग क्वेश्चन है, लेकिन आएगी 11th और 12th दोनों की। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में आपको 30 30 क्वेश्चंस कवर करने हैं। जनरल नॉलेज के आपके पास 10 क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, तो आपको इस तरीके से 100 एमसीक्यू देने हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है, जब आप ये 100 एमसीक्यू 120 मिनट्स पे दे रहे होते हैं तो वहां नेगेटिव मार्किंग भी होती है। और AIIMS BSc nursing का नेगेटिव मार्किंग का पैटर्न ये है कि एक क्वेश्चन 1 मार्क्स का होता है और अगर आप उसे गलत कर देते हैं तो माइनस वन बाई थ्री हो जाता है, मतलब आपका 33% मार्क्स डिडक्ट हो जाता है। तो इसलिए एग्जाम देने में हमको ये बहुत ध्यान देना है कि हमारी नेगेटिव मार्किंग मिनिमम हो, क्योंकि हम ज़्यादातर क्वेश्चन अगर गेस करके या तुक्का लगाए कर देते हैं तो ओवरऑल आंसर हमारा गलत हो जाता है, ओवरऑल रिजल्ट हमारा कम हो जाता है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग आपके नंबर को पीछे ढकेल ले जाता है। इसलिए आपकी तैयारी ऐसी होनी चाहिए कि AIIMS के स्टैंडर्ड की हो और साथ ही साथ जब आप क्वेश्चन करें तो आप कॉन्फिडेंट हो कि इसका ऑलमोस्ट यही आंसर होगा। अब तैयारी की बात करते हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी हम देखते हैं कैसे आपको तैयार करनी है।
तो देखिए, जैसे कि हमेशा मैं कहता हूं और यही सत्य भी है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी क्योंकि ट्वेल्थ क्लास की आ रही है तो सबसे बेस्ट चीज जो होती है वो आप एनसीईआरटी पढ़िए। अभी पहले आप समझिए, NCERT biology, NCERT chemistry, NCERT physics तीनों आपको पढ़ना है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज क्या पढ़नी होती है? इंपॉर्टेंट चीज होती है जब आप कोई चैप्टर पढ़ रहे होते हैं तो आखिरी में जो क्वेश्चंस दिए होते हैं, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो चाहे सब्जेक्टिव हो, इनको आपको पढ़ना चाहिए। ऑब्जेक्टिव है तो सॉल्व कर लीजिए, सब्जेक्टिव है तो ये आपको पता होना चाहिए कि वो पूछना क्या चाह रहा है। अगर आप वो गेस कर ले जा रहे हैं कि वो पूछना क्या चाह रहा है कोई क्वेश्चन और उसके क्या कंटेंट रहेंगे, तो समझ लीजिए आपका चैप्टर क्लियर है। अब यहाँ पे आपको लिखना तो है नहीं, सब्जेक्टिव तो है नहीं, पेपर ऑब्जेक्टिव है, तो इसलिए जो क्वेश्चन चैप्टर के एंड में रहते हैं तो शुरू से लेके आखिरी तक अगर आपको हर क्वेश्चन के बारे में पता है तो आप सभी उसके ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व कर पाएंगे। दूसरा मैं आपको एक टिप और देता हूं कि जब आप कोई भी चैप्टर पढ़ते हो, चाहे बायोलॉजी का हो, चाहे केमिस्ट्री का हो, चाहे फिजिक्स का हो, तो उस चैप्टर के बीच में जब बीच बीच में एक इंपॉर्टेंट बॉक्स बना बना के कुछ इंपॉर्टेंट चीजें लिखी जाती हैं, तो उसको मैं बिल्कुल ध्यान से कह रहा हूं कि उसको अच्छे से पढ़ लीजिए सारी एनसीईआरटी किताब में, क्योंकि उससे डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं। तो मैं आपको वो जगह बता रहा हूं जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, तो उसी ब्लॉक में जो इंपॉर्टेंट चीज लिखी रहती है उसी से डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं। आप सभी ने इंटरमीडिएट किया है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी लिया हुआ है, तभी आप AIIMS का प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसलिए आपको पता है कि आपने एनसीईआरटी पढ़ी हुई है। एनसीईआरटी को उन ब्लॉक्स को आप पढ़िए और आखिरी के क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। अभी मैं आगे ही बताता हूँ। इसके साथ साथ अगर आप फिजिक्स की बात कर रहे हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आते हैं वो आपके electrostatic interaction, flux, magnetic flux के कॉन्सेप्ट से, electric magnetic field, SI units, Newton's law, Kirchhoff's law के इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस, कैपेसिटेंस सीरीज, इन सब के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। रेजिस्टेंस सीरीज बना दी, कैपेसिटेंस सीरीज बना दी। साथ ही साथ वर्किंग ऑफ मशीन जैसे एसी जनरेटर है, स्विंगिंग ऑफ बॉल है, कंडक्टर, सुपर कंडक्टर मटेरियल्स क्या होते हैं, एटॉमिक्स और मॉलिक्यूलर मॉडल्स क्या होते हैं, जो लाइट के फिनोमेना है, रे के फिनोमेना है, reflection, total internal reflection, refraction, wavelengths, इन सब के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि इन पोर्शंस को, इनके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को आप अच्छे तरीके से कवर करना है। ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से कवर करना है। मैं एक और आपको एक आइडिया बता देता हूं कि अगर आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में जब आप तैयारी कर रहे हैं तो एक एक बुक आती है जो कि नीट के एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो होती है NCERT on finger tips, NCERT on finger tips. तो वो एक मोटी किताब है, खरीदना पड़ता है, उसकी कॉस्ट भी हाई है, लेकिन उसमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बहुत ढेर सारे दिए होते हैं, उससे आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे, बहुत फायदा वो आपको पहुंचाने वाली है। तो अगर आप टेक्स्ट बुक से नहीं पढ़ना चाहते तो एनसीईआरटी ऑन फिंगर टिप्स से भी आप पढ़ सकते हैं और उससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। उससे तो नीट की तैयारी की जाती है, ठीक है, और AIIMS के लिए भी अच्छा है। अभी एक कंफ्यूजन और रहती है बच्चों को कि नीट क्या है, AIIMS क्या है, तो नीट का पैटर्न अलग है, AIIMS का पैटर्न अलग है। मैं अभी AIIMS की बात कर रहा हूँ, ठीक है।
अब हम आ जाते हैं केमिस्ट्री की तरफ। तो देखिए केमिस्ट्री में जो क्वेश्चंस आते हैं ज़्यादातर मोल फ्रैक्शंस, मैग्नेटिज्म, पैरामैग्नेटिज्म का कॉन्सेप्ट पूछ लेते हैं क्वेश्चन, इंथैल्पी कैलकुलेट करने को आ जाता है, पीरियोडिक टेबल से आ जाते हैं क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट जो केमिकल रिएक्शंस हैं उनके नेम और उनके प्रोडक्ट की बात आ जाती है, उनमें जो कैटलिस्ट यूज हो रहे हैं, एसिड्स और बेस का कॉन्सेप्ट आ जाता है, आईयूपीएसी नेमिंग भी बहुत आती है, हाइब्रिडाइजेशन पूछते हैं, ऑक्सीडेशन स्टेट्स पूछते हैं, chirality, aromaticity, radioactivity, half life और inorganic compounds and their reactions, ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनके रिलेटेड क्वेश्चंस आने की चांसेस बहुत रहती है। क्वेश्चन सिर्फ आएंगे थर्टी, मैंने फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात की तो क्वेश्चन सिर्फ आएंगे थर्टी, तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आने, ठीक है। लेकिन ये थर्टी क्वेश्चंस ऐसी जगह से आएंगे कि वो ऑलमोस्ट पूरा सिलेबस कंप्लीट कर रहा होगा। तो उन सिलेबस के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैंने इस वीडियो में बताया है आपको, तो जरूर से आप इस टॉपिक से रिलेटेड एमसीक्यूज थोड़ा सा टफ AIIMS का स्टैंडर्ड के हिसाब से करिए, नीट के स्टैंडर्ड से नहीं। नीट का स्टैंडर्ड एक नेक्स्ट स्टैंडर्ड है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। फिर बायोलॉजी की बात कर ले तो बायोलॉजी में आपकी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की बायोलॉजी की बॉटनी जूलॉजी, और मैं आपको बताऊं एक बहुत अच्छा टिप देता हूं कि जितने कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन होते हैं उन सब के लिए एक स्टैंडर्ड जो पेपर है वो आपका नीट का पेपर होता है। समझ में आ रही बात आपको? तो बच्चे क्या करते हैं, पूछते हैं सर AIIMS का पेपर क्या होगा, AIIMS में कैसे पेपर आए, पिछले साल के सॉल्व करा दिए। तो मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ज्यादातर BSc nursing एंट्रेंस एग्जामिनेशन और AIIMS के एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पेपर नहीं मिलता। बच्चों को जो क्वेश्चन पेपर मिलता नहीं है तो वो गेस के बेसिस पे ही बता सकते हैं कि अब की बार क्या आया। और कोई अगर क्लेम भी कर देता है कि किसी नर्सिंग एग्जामिनेशन में ये पेपर आया था तो वो क्लेम नहीं होता, सिर्फ गेस क्वेश्चंस होते हैं, वो भी एग्जैक्ट नहीं होते। तो बहुत ज़्यादा उस तरफ आपको मन डाइवर्ट करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड बता रहा हूँ। आप जब कठिन पढ़ेंगे तो आपको ईजी क्वेश्चन ऑटोमेटिकली ईजी लगेंगे। मेरा सिंपल सा ये फंडा है। आप नीट के क्वेश्चन पेपर 2021, 2022, 2020 के सॉल्व कीजिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के बेस्ट है, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा और आपका प्रिपरेशन भी बढ़िया होगी, क्योंकि जब उस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर रहे होंगे तो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा, तो उसका जब कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व कर ले जाएंगे। इसलिए मैं जब क्वेश्चंस बनाता हूँ, जो आपको पढ़ाता हूँ, उसमें कोशिश मेरी यही रहती है कि नीट के क्वेश्चंस मैं उसमें कवर करूँ। तो नीट के क्वेश्चन कवर करने का होता है, एक ही क्वेश्चन में कई आंसर्स बन जाते हैं। तो कॉन्सेप्ट, अगर एक टॉपिक मैंने कैटलिस्ट पढ़ाया तो कैटलिस्ट के जो नीट का पेपर मैं पढ़ाऊंगा तो उस क्वेश्चन में पूरा कैटलिस्ट का आधा चैप्टर कवर हो जाता है जब वो नीट का पेपर डिस्कस हो रहा होता है। तो ये फायदा है, स्ट्रेट फॉरवर्ड पढ़ने की कोशिश मत कीजिए। हाँ, अगर आपके पास टाइम कम है, सुनिए ध्यान से, अगर आपके पास टाइम कम है, आप प्रिपरेशन आपकी अच्छी नहीं है, तब तो आप स्ट्रेट फॉरवर्ड पढ़िए। लेकिन अगर आपके पास टाइम लगता है ज़्यादा है, आप पढ़ सकते हैं, तो प्लीज़ कॉन्सेप्ट पढ़िए। कॉन्सेप्ट का मतलब ये होता है कि जब एमसीक्यू पढ़िए आप कोई भी, तो आपको बुक मटेरियल को रेफरेंस में रखना है, लेकिन जब एमसीक्यू सॉल्व कीजिए तो आपको बताओ कि एक एक ऑप्शन के बारे में आपको बताओ कि भले वो ऑप्शन गलत है, लेकिन ए बी सी डी में हर ऑप्शन के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। ये नहीं कि आपका पहले का आंसर मुझे डी पता है, उससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं जानना। ए बी सी के बारे में भी पता होना चाहिए कि वो कहाँ यूज होते हैं और वो क्यों गलत है। तब मैं कहूंगा कि आपका क्वेश्चन तैयार हुआ पूरा।
ओके, इसी तरीके से आप खूब एमसीक्यू सॉल्व कीजिए। बायोलॉजी में तो मैं कहूंगा बहुत एमसीक्यू सॉल्व करने की जरूरत है, क्योंकि बायोलॉजी में डेटा या नॉलेज बहुत ज्यादा होती है, इसलिए ज्यादा ज्यादा एमसीक्यू सॉल्व करेंगे तो बायोलॉजी क्वेश्चन आपके टकरा जाते हैं। फिजिक्स केमिस्ट्री में कॉन्सेप्ट का होता है, तो ज्यादा ज्यादा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होगा तो आप ज्यादा ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर ले जाएंगे। फिर बारी आती है जनरल नॉलेज की, तो जनरल नॉलेज की कोई सीमा नहीं है देखिए, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि जब आप जनरल नॉलेज की बात कर रहे हैं तो AIIMS में जिसमें 10 क्वेश्चन होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब 10% मार्क्स आपका जनरल नॉलेज में आ रहा है। तो ये चीज आप क्लियर कर लीजिए कि 10 में 10 आप कोई भी नहीं कर पाएगा। जो बच्चा टॉप भी करता है वो भी 10 में 10 जनरल नॉलेज नहीं कर सकता, ये 10 में 8 कर सकता है, 10 में 7 कर सकता है, ठीक है। तो इसमें बहुत ज्यादा आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, लेकिन आप खूब ढेर सारे करंट अफेयर्स पढ़िए। अब करंट अफेयर्स का मतलब क्या होता है, मई, मई का महीना चल रहा है, मई का करंट अफेयर क्वेश्चन नहीं आएंगे जून में, आएंगे आपके पिछले साल के जुलाई से लेके अब की साल के मार्च अप्रैल तक। तो ये एक साल के खूब ढेर सारे करंट अफेयर्स पढ़िए और थोड़ा बहुत बुक्स कंसल्ट कर लीजिए, जैसे लूसेंट जनरल नॉलेज की बहुत अच्छी बुक है, इसको आप पढ़ते रहा कीजिए, हमेशा पढ़ते रहिए, एक दिन का काम नहीं है इसमें, पढ़ते रहेंगे तो आपको जब क्वेश्चंस के सामने से आप गुजरेंगे तो आपको याद होते रहेंगे, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करूं तो कोविड नाइनटीन था, पता ही आपको, इस पे डिजीज और वैक्सीन पे क्वेश्चंस अच्छे बनते हैं जनरल नॉलेज करंट अफेयर में। ओलंपिक्स पैरालंपिक्स हुए हैं, इनके क्वेश्चन जरूर तैयार कर लिए, किसको गोल्ड मेडल मिला, कितनी बार मिला, किसको मिला, इंडिया कितनी बार मिला, कब पार्टिसिपेट किया, ये सब अच्छी चीजें होती हैं। गवर्नमेंट स्कीम्स जो लेटेस्ट हैं, जो एक सालों में आई उनके बारे में डिस्कस कीजिए। नर्सिंग रिलेटेड जीके भी आ सकता है, जैसे फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बारे में पूछ लिया गया। और आजकल एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेंड सुना है कि यूथ डे कब मनाया जाता है, साइंस डे कब मनाया जाता है, एनवायरमेंट डे कब मनाया जाता है, तो इंपॉर्टेंट डेज और सेलिब्रेशन भी आपको मालूम होना चाहिए। फ्रीडम फाइटर्स और कॉन्ट्रीब्यूशन पता होना चाहिए। तो ये हमारे थे इंपॉर्टेंट टिप्स। हमने इसमें आपको सब्जेक्ट वाइज ये भी बताया कि आपको क्या-क्या चीजें पढ़नी चाहिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे ही टिप्स आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। स्टडी आपको करनी है, गाइड हमें करना है, ध्यान रखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। Thank you very much and best of luck.